2013 का साल महीना जून था। पानीपत के लाखों लोग खुश थे कि पानीपत नगर परिषद से अब पानीपत नगर निगम बन गया है। यहाँ भी चंडीगढ़, अमृतसर और दिल्ली नगर निगमों की तरह विकास होगा, क्योंकि टेक्सटाइल सिटी होने की वजह से पानीपत का देश दुनिया में नाम है। अब नौ साल बाद लग रहा है कि पानीपत नगर परिषद ही अच्छा था, सुकून तो था। दरअसल प्रदेश के 11 नगर निगमों में आज पानीपत नगर निगम बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। निगम के पिछले कार्यकाल में पार्कों के नाम पर लूट मची थी, तो इस बार सड़कों के निर्माण में। लीजिए सेक्टर 12 में हाल ही में बनी कंक्रीट की सड़क के बारे में ये बात।
यहाँ से प्राइम एंजल से चलेंगे तो आप देखिए कि चार चार इंच का फर्क है सड़क के अंदर। मतलब हाँ ये जरूर है, सिर्फ अपनी नाकामियों को और जो घटिया मटेरियल को छुपाने के लिए जो ये पीली पट्टी और तारकोल भर भर कर इसका श्रृंगार किया जा रहा है, सिर्फ यही छुपाया जा रहा है।
हालात ये हैं कि कमिश्नर पद पिछले दो हफ्तों से खाली पड़ा है। प्रॉपर्टी आईडी की एक हजार से ज्यादा फाइलें पेंडिंग, क्योंकि दो टैक्स सुपरिंटेंडेंट्स छुट्टी पर हैं। शहर का जेई अजय छोकर छुट्टी पर है। अब एक्सियन प्रदीप कल्याण पंद्रह दिन की छुट्टी पर चल रहे हैं, क्योंकि काम लटकने की वजह से निगम में आने वाले लोग भला बुरा बोलते हैं। नगर निगम में 22 साल तक ऑडिटर रहे ये रिटायर्ड अधिकारी निगम की रग रग जानते हैं।
हाँ वो असली खेल वो करते हैं, अफसर को बदनाम करते हैं। अफसर के पास इतनी वो होती ही नहीं भाई कहाँ करे। अब कोई आदमी अब ज़्यादा आउटसोर्सिंग लगा दिया, एक रेगुलर आदमी है उसको पता होता है, एक तेरी एक्सप्लेनेशन होगी, कुछ होगी, चार्जशीट होगी, इंक्रीमेंट बंद होगी, सारी उम्र का नुकसान होता है। अब ये क्या है जो बदनाम कर रहे हैं भाई, ये काम नहीं वो काम नहीं, सारा काम दलाल। और लोग आज दलाल के पानीपत में रिवाज है, अभी दलाल के, के थ्रू काम होगा। मतलब एक पहाड़ बनाया है आईडी, आईडी तो सारे पानीपत की बनी हुई है, कोई भी है आईडी बनवाने के पैसे हैं, भाई किस बात के पैसे?
सूत्रों का कहना है कि पानीपत नगर निगम के अफसर सिस्टम का हिस्सा तो हैं, पर कभी किसी जनप्रतिनिधि के नाम से, कभी किसी की सिफारिश से ओबलाइज करते हैं, पर असली लूट तो ठेकेदारों और दलालों ने मचाई हुई है। इन पर कोई बड़ा एक्शन जरूरी है। यानी निगम के ठेकेदारों के लिए तो ये गोल्डन पीरियड है। कई मामलों में ऐसा भी हो रहा है कि ठेकेदार खुद ही बिल बनाते हैं, जेई तो साइन कर देता है। मतलब पानीपत नगर निगम अब इनके उनके भरोसे नहीं, राम भरोसे चल रहा है। कैमरामैन राजेश कुमार और सहयोगी श्रीनिवास के साथ देवेंद्र कथोरिया, टोटल न्यूज, पानीपत ब्यूरो।